नमस्कार दर्शक मित्रों, janmat ki pukar में आपका स्वागत है। देश भर में आज अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया जा रहा है। युवाओं से लेकर बुजुर्गों तक हर वर्ग में खासा जोश देखने को मिला। स्वतंत्र भारत सतहत्तर साल का सफर पूरा कर अठहत्तरवें साल में प्रवेश कर चुका है। इस मौके पर भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा के राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष विपुल त्यागी ने राष्ट्रवासियों को स्वतंत्रता दिवस की बधाई दी है। janmat ki pukar के मुख्य संपादक आर के जायसवाल ने विपुल त्यागी से खास बातचीत की है। सुनिए उनका क्या कहना है।
बढ़िया सर, बढ़िया।
नमस्कार, मैं आर के जायसवाल और आप देख रहे हैं janmat ki pukar. जगह जगह स्वतंत्रता दिवस मनाया जा रहा है, झंडोत्तोलन किया जा रहा है, आजाद देशभक्ति के नारे लगाए जा रहे हैं और हमारे साथ मौजूद हैं विपुल त्यागी जी, किसान मोर्चा के राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष। क्या संदेश देते हैं इस अवसर पर?
इस अवसर पर मैं यही संदेश देना चाहूँगा कि आज देश की अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस है, जिसे देश बहुत धूमधाम से मना रहा है और माननीय मोदी जी ने भी जैसा आज लाल किले से आह्वान किया है कि पीड़ित, शोषित और जो भी पंक्ति में अंतिम व्यक्ति है उसको सरकार अपनी योजनाओं का लाभ देने का काम करेगी, तो उसी उसी विषय को आगे ले जाने का काम एक पार्टी के कार्यकर्ता के तौर पे मेरी जिम्मेदारी है और देश में सभी हमारे करोड़ों कार्यकर्ता इस मैसेज को आगे ले जाने का काम करेंगे और सभी पीड़ित शोषित का भरण पोषण करने का काम करेंगे। और आज एक महत्वपूर्ण बात जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने लाल किले से कही है कि वो चाहते हैं कि एक लाख ऐसे युवा आगे आए जिनका कोई राजनीतिक पृष्ठभूमि से कोई लेना देना ना हो और जिनका कोई राजनीतिक बैकग्राउंड ना हो। तो एक बहुत बड़ी शुरुआत हमारी पार्टी करने जा रही है, जो कि एक परिवारवादी पार्टियों के लिए एक बहुत बड़ी मिसाल कायम होगी, जिसमें माननीय प्रधानमंत्री ने कहा है कि उनकी दिली इच्छा है कि एक लाख युवा पार्टी से जुड़े जिसका कोई पृष्ठभूमि पुरानी पॉलिटिकल ना रही हो।
अगर राजनीति की बात करिए दी हो तो इस पर मनीष सिसोदिया जेल से जैसे ही बाहर आए हैं, भाजपा पर तानाशाही का आरोप लगा दिया है, केंद्र सरकार को तानाशाही बताया है, कहा इसका बदला लेंगे दो हज़ार पच्चीस के चुनाव में।
मैं कहना चाहूंगा कि आप आप भी समझदार व्यक्ति हैं और आप और मैं सब शिक्षित समाज से आते हैं कि अगर मनीष सिसोदिया जी इतने महीनों जेल में रहे तो बिना किसी कार्य के आपको और मुझे तो पुलिस जेल में डाल नहीं देगी अगर मैंने कुछ गलत नहीं किया होगा। तो माननीय सिसोदिया जी से मैं भी ये पूछना चाहूंगा कि उन्होंने ऐसा क्या कार्य किया था कि इतने महीने उन्हें जेल में रहना पड़ा और वो बरी नहीं हुए हैं, अभी उन्हें बेल मिली है, जमानत पे बाहर आए हैं। जो जमानत शब्द का जो जो मीनिंग है वो उन्हें समझना पड़ेगा। उन्हें निकाला गया है थोड़े समय के लिए बाहर और अभी केस जारी है, अभी कई तथ्यों पे जांच जारी है, उसमें क्या पता उन्हें दोबारा पुनः जेल में जाना पड़ जाए।
अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।